ब्रेश्टर चार का खाड़ा बना BPSC एक्जाम BPSC पेपर लिक मामले में हुआ बड़ा खुलासा 10 लाख रुपे में बेचा गया बिहार का भविश्य एक्जाम की शुरुआती दौर में थी बेस्ट डिल E.O.U ने मामले में चार लोगों को किया गिरफतार खाते से लाखोर रुपे का किया गया ट्रांसफर सीज किये गए कई बैंक अकाउंट्स पेपर लिक में प्रियोग होने वाले सामान बरामत बिहार लोग सेवा आयोगो की पीटी परिक्षा के प्रश्णुपत्र वाइरल होने के मामले में ईयोई ने बड़ा खुलासा किया है बीपीएसी की पीटी परिक्षा में कैंडिडेट्स से पेपर और आंसर बताने के लिए आट से दस लाख रुपे की डील पकी हुई थी बकायता इस प्रश्णुपत्र के लिए रकम की वसूली भी की गई थी प्रश्णुपत्र के बदले में हर कैंडिडेट्स से दस दस लाख रुपे लिए गए जिसके बाद ये पैसे अलग-अलग खातों में डलवाया गया ईयोई ने इस मामले में चार लोगों को गिरफतार किया है इसके साथ ही कई बैंक अकाउन्ट्स को सीजबी कर दिया गया है बता दे के शातिर माफियाओं ने ये डिल एक-दो नहीं बलके कई कैंडिडेट्स के साथ की थी एक्जाम के शरुवाती दौर में एक एक्जाम के लिए ये बेस्ट टील थी वहीं माफियाओं के ठीकानों पर चापे मारी की गई वहाँ से पेपर चोरी करने के कई सामान बरामत किये गए इसके साथ ही बड़े पैमाने पर कैश की बरामतगी भी हुई है गिरहों के सदस्यों से पूछताच और चापे मारी के दोरान इनके कई बैंक अकाउंट्स का पता चला है इनी बैंक खातों के जरीए इस डिल को पूरा किया जाता था कैंडिडेट से रुपएं लेकर शातिर तरीके से पैसों की हेरफेर की जाती थी इयो यू की जाच में पता चला है कि इन खातों से लाखों रुपए के ट्रांसफर किये गए हैं ब्रश्टो चार का लेवल इस हद तक बढ़ गया है कि बच्चों की जिन्दगी के साथ भी अब खिलवार कर माफिया अपना काम निकाल रहे हैं हाला कि सरकार ने इस मामले पर सकती से जाच करने के आदेश लिया है जिसके बाद माफिया पर सिकंजा कसने के लिए ई-ओ-यू ने भी अपनी कमर कसली है बिरो रिपोर्ट पंजाब के सिटीवी